हे दोस्तों, welcome to this channel. मैं हूं राहुल और आज के इस वीडियो में हम डिफरेंस देखने वाले हैं twisted pair cable, coaxial cable और fibre optics cable के बीच। तो ये एक नेटवर्किंग का सीरीज चल रहा है, तो अगर आपको सारे वीडियोस देखना है तो आई बटन को चेकआउट कर सकते हैं। तो चलिए देख लिया जाए। तो आज हम यहाँ पर टोटल आठ डिफरेंसेस देखेंगे ट्विस्टेड पेयर, कोएक्सियल और fibre optics cable के बीच। तो पहले डिफरेंस में हम देखेंगे तीनों के पिक्चर्स को। तो यहाँ पर जो फर्स्ट इमेज है वो है ट्विस्टेड पेयर का, जहाँ की दो दो वायर एक दूसरे के साथ ट्विस्टेड फॉर्म में रोटेटेड है और ये पूरा का पूरा जो वायर सिस्टम है ये एक रबड़ या तो plastic जैकेट के अंदर रहता है, जिसको हम आउटर कंडक्टर भी कह सकते हैं। अब ये जो ट्विस्टेड पेयर है ये one of the simplest guided medium है। अब वहीं अगर coaxial cable को देखें तो यहाँ पर हमको दो पार्ट्स देखने को मिलते हैं, एक होता है इनर पार्ट और दूसरा होता है आउटर पार्ट। अब जो सबसे ऊपर वाला पार्ट है जो कि आपको ब्लैक कलर में दिख रहा होगा ये है plastic जैकेट, ये रबड़ का भी हो सकता है और इसके अंदर हमको देखते हुए मिलता है जो आउटर पार्ट होता है coaxial cable का, जिसको हम मेटेलिक सील्ड भी कह सकते हैं। और एकदम बीच में आपको देखने को मिलता है जो सेंटर का कोर होता है, जिसके थ्रू data transmission पॉसिबल होता है। और इन दोनों इनर और आउटर के बीच में आपको एक डिवाइडर देखने को मिलता है, जिसको हम डाई इलेक्ट्रिक इंसुलेटर कह सकते हैं। अब ये जो इंसुलेटर रहता है ये एक तरह से इनर कंडक्टर और आउटर कंडक्टर के बीच का एक डिवाइडर का रोल प्ले करता है। अब लास्ट में हमको देखने को मिलता है fibre optics cable, जहाँ पर बहुत सारे फाइबर्स के फॉर्म में केबल्स अवेलेबल रहते हैं। अब ये one of the advance guided medium है जो कि बहुत ही फास्ट data transmission में हेल्प करता है। अब सेकेंड डिफरेंस है नॉइस से रिलेटेड। तो यहाँ पर ट्विस्टेड पेयर के अंदर हमको बहुत ही लो नॉइस इम्यूनिटी देखने को मिलता है, तो इसीलिए यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा नॉइस क्रिएट होता है। और जो coaxial cable है इसके अंदर बहुत ही हायर नॉइस इम्यूनिटी होता है then twisted pair, तो इसीलिए यहाँ पर data transmission के अंदर बहुत ही कम नॉइस क्रिएट होता है। और सिमिलरली फाइबर ऑप्टिक्स में भी हमको हायर नॉइस इम्यूनिटी देखने को मिलता है वायर्स के अंदर। तो एक तरह से नॉइस के मामले में ट्विस्टेड पेयर के मुकाबले कोएक्सियल और फाइबर ऑप्टिक्स थोड़ा अच्छा ऑप्शन हो सकता है। अब अगर थर्ड डिफरेंस को देखें, twisted pair is affected due to the external magnetic field. तो यहाँ पर ट्विस्टेड पेयर के अंदर कोई भी गार्ड या तो सील्ड वगैरह नहीं होता, तो इसीलिए ये एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड के द्वारा अफेक्टेड होता रहता है। और वहीं अगर coaxial केबल्स की बात करें तो यहाँ पर हमको एक एक्स्ट्रा लेयर ऑफ प्रोटेक्शन देखने को मिलता है, जिससे कि जो एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड्स वगैरह होते हैं उनसे ये उतना अफेक्टेड नहीं होता। और वहीं अगर फाइबर ऑप्टिक्स की बात करें तो ये कोई भी तरह से अफेक्टेड नहीं होता एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड से।
अब जो फोर्थ डिफरेंस है वो है प्राइसिंग से रिलेटेड। तो यहाँ पर जो Twisted pair cable होता है ये one of the cheapest cable है इन तीनों के अंदर, यानी कि coaxial और फाइबर ऑप्टिक्स के मुकाबले ट्विस्टेड पेयर जो है वो one of the cheapest medium है। लेकिन जो coaxial cable होता है वो ट्विस्टेड पेयर के मुकाबले थोड़ा एक्सपेंसिव होता है और जो फाइबर ऑप्टिक्स है वो इन दोनों केबल से यानी कि ट्विस्टेड पेयर और coaxial से सबसे ज़्यादा एक्सपेंसिव हमको फाइबर ऑप्टिक्स ही देखने को मिलता है। अब जो फिफ्थ डिफरेंस है वो है Bandwidth से रिलेटेड। तो यहाँ पर ट्विस्टेड पेयर के अंदर हमको सबसे कम Bandwidth देखने को मिलता है than coaxial and fibre optics. और coaxial की बात करें तो यहाँ पर कंपैरेटिवली ट्विस्टेड पेयर थोड़ा हाई Bandwidth हमको देखने को मिलता है और फाइबर ऑप्टिक्स में सबसे ज़्यादा Bandwidth हमको दिखता है। अब जो सिक्स्थ डिफरेंस है वो है इंस्टॉलेशन से रिलेटेड। तो यहाँ पर अगर तीनों मीडियम्स के इंस्टॉलेशन की बात करें तो यहाँ पर जो ट्विस्टेड पेयर और coaxial cable का इंस्टॉलेशन प्रोसेस है वो बहुत ही ईजी होता है। लेकिन वहीं अगर fibre optics cable का इंस्टॉलेशन की बात करें तो यहाँ पर ये बहुत ही हार्ड प्रोसेस होता है। यहाँ पर एक तरह से स्पेशलिस्ट का रिक्वायरमेंट होता है। अब सेवन डिफरेंस है इसके टाइप से रिलेटेड। तो यहाँ पर हमको ट्विस्टेड पेयर का दो टाइप देखने को मिलता है, जो कि है अनसील्डेड ट्विस्टेड पेयर और सील्डेड ट्विस्टेड पेयर, जिसको यूटीपी और एसटीपी भी कह सकते हैं। अब coaxial cable का दो टाइप है, जो कि है आर जी फिफ्टी नाइन और आर जी सिक्स। और वहीं अगर फाइबर ऑप्टिक्स की बात करें तो इसका दो टाइप देखने को मिलता है, जो कि है सिंगल मोड फाइबर, जिसको एस एम एफ कहा जाता है, और इसके अलावा है मल्टी मोड फाइबर, जिसको एम एम एफ कहा जाता है। अब अगर एट्थ डिफरेंस की बात करें जो कि है डायमीटर से रिलेटेड, तो अगर इन तीनों वायर्स के डायमीटर की बात करें तो यहाँ पर ट्विस्टेड पेयर और coaxial cable का जो डायमीटर होता है वो थोड़ा ज़्यादा होता है कंपैरेटिवली fibre optics cable, क्योंकि फाइबर ऑप्टिक्स के अंदर हमको मेनली ग्लास और plastic का यूज़ देखने को मिलता है, तो इसीलिए इसका जो डायमीटर होता है बहुत ही कम देखने को मिलता है। तो फिलहाल के इस वीडियो में हमने ट्विस्टेड पेयर, coaxial और fibre optics cable के डिफरेंस को देखा। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो, वीडियो को लाइक करना मत भूलिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए। Thank you दोस्तों वीडियो को देखने के लिए। हम फिर मिलेंगे अपने अगले वीडियो में।